नमस्कार, मैं हूं साक्षी, Bihari news में आपका स्वागत है। वहीं अब खबरों की ओर बढ़ने से पहले एक नजर सुर्खियों पर। रेलवे में नौकरी की तैयारी कर रहे युवाओं को मिली खुशखबरी। Sudha ने दूध के दाम में की बढ़ोतरी, नई कीमत हुई लागू। वित्त मंत्री निर्मला सीतारमन ने किया बजट पेश, लोगों को मुफ्त में उपलब्ध कराई जाएगी 300 यूनिट बिजली। इंग्लैंड टीम के कप्तान बेन स्टोक्स ने धोनी को दिया पहले टेस्ट मैच जीतने का क्रेडिट। इसके साथ ही बढ़ते हैं शाम तक की बड़ी खबरों की ओर विस्तार से। रेलवे में नौकरी की तैयारी कर रहे युवाओं को मिली खुशखबरी। रेलवे परीक्षा की तैयारी कर रहे युवा बीते कई दिनों से कम सीटों पर भर्ती निकलने के कारण आंदोलन कर रहे थे। हालांकि अब इन्हें रेलवे द्वारा खुशखबरी दे दी गई है। आपको बता दें कि आरआरबी की ओर से कुल 9000 टेक्नीशियन के पदों पर भर्ती निकाली गई है। वहीं इससे पहले असिस्टेंट लोको पायलट के पदों पर भी 5696 पदों पर रिक्तियां निकाली गई थी। अब इन दोनों ही रिक्तियों को मिलाकर रेलवे की ओर से 14,696 पदों पर भर्ती की घोषणा हुई है। रेलवे ने 31 जनवरी को ही इन टेक्नीशियन के पदों पर अधिसूचना जारी कर दी थी। अब रेलवे परीक्षा की तैयारी कर रहे अभ्यर्थी रेलवे बोर्ड के वेबसाइट पर फरवरी महीने से online तरीके से आवेदन कर सकते हैं। आपको बता दें कि इसके लिए मार्च और अप्रैल के महीने में online आवेदन जमा ली जाएगी। Bihar के IPS अधिकारियों की संपत्ति का ब्यौरा सार्वजनिक, DDP RS के पास करोड़ों की संपत्ति। Bihar के IPS अधिकारियों ने अपनी अचल संपत्ति की जानकारी को सार्वजनिक कर दिया है। DDP RS भट्टी के पास चंडीगढ़ में पुश्तैनी भूमि है। इसके साथ ही उनके पास आवासीय घर है। इनकी पुश्तैनी जमीन की कीमत एक करोड़ छियासी लाख रुपए है, लेकिन फिलहाल उन्होंने अपने बेटे की पढ़ाई के लिए इस घर को गिरवी रखा है। इसके अलावा पुलिस मुख्यालय एडीजी जितेंद्र गंगवार के पास लखनऊ में पुश्तैनी जमीन है। हरियाणा में पत्नी के साथ मिलकर इन्होंने फ्लैट भी खरीद लिया है। वहीं आर्थिक अपराध के एडीजी नैयर हसनैन खान की लखनऊ में डुप्लेक्स है, इसे कर्ज लेकर बनवाया गया है। अग्निशमन और होमगार्ड के डीजी शोभा ओहटकर के पास पटना के आशियाना नगर में एक फ्लैट है। वित्त मंत्री निर्मला सीतारमन ने किया बजट पेश, लोगों को मुफ्त में उपलब्ध कराई जाएगी 300 यूनिट बिजली। वित्त मंत्री निर्मला सीतारमन ने नए संसद भवन में गुरुवार को अंतरिम बजट पेश किया है। ये अगले तीन महीने के खर्च का लेखा जोखा है। मोदी सरकार की ओर से अपने दूसरे कार्यकाल का ये आखिरी बजट है। केंद्र सरकार लोकसभा चुनाव के बाद पूर्ण बजट को पेश करेगी। इसके कई बड़ी घोषणा इस बजट में की गई है। आपको बता दें कि रूफ टॉप सोलर योजना के तहत लोगों को 300 यूनिट की बिजली मुफ्त में उपलब्ध होगी। निर्मला सीतारमन ने कहा है कि चालीस हजार सामान्य रेलवे बोगियों को वंदे भारत रेल की बोगियों में तब्दील किया जाएगा। इसके अलावा तीन मुख्य रेलवे कॉरिडोर को लागू करने की घोषणा की गई है। इसमें ऊर्जा, खनिज और सीमेंट कॉरिडोर शामिल है। आपको बता दें कि फिलहाल टैक्स स्लैब में कोई बदलाव नहीं किया गया है। ट्रैफिक नियमों का पालन नहीं करने पर कटेगा ई-चालान, online जमा करनी होगी राशि। ट्रैफिक नियमों का पालन नहीं करने पर परिवहन विभाग की ओर से ई-चालान कटेगा। इसकी जुर्माना राशि को online जमा करना होगा। इसके लिए परिवहन विभाग काम में लग चुका है। इसके लिए एजेंसी की खोज की जा रही है। वहीं 5 फरवरी तक इसके लिए आवेदन लिया जाएगा। मीडिया रिपोर्ट्स के अनुसार सभी जिलों में अब ई-चालान की सुविधा शुरू करने की तैयारी की जा रही है। ई-चालान के जरिए ईमेल या फिर एसएमएस पर रसीद की प्रति को भेजा जाएगा। फिलहाल यातायात पुलिस की ओर से राज्य के सभी जिलों में नियमों के उल्लंघन पर ई-चालान काटा जा रहा है। वहीं अब परिवहन विभाग ने भी इसके लिए तैयारी शुरू कर दी है। Sudha ने दूध के दाम में की बढ़ोतरी, नई कीमत हुई लागू। Sudha ने दूध के दाम में बढ़ोतरी कर दी है। नई कीमत एक फरवरी से लागू हो चुकी है। आपको बता दें कि दूध की कीमत में एक रुपए प्रति लीटर की बढ़ोतरी हुई है। इसके साथ ही अब Sudha का दूध लोगों को चौवन की जगह पचपन रुपए प्रति लीटर के हिसाब से मिलेगा। दूसरी ओर Sudha के लस्सी के दाम में कमी आई है, जबकि इसका वजन भी कम हो चुका है। प्लेन लस्सी का पैक पहले 150 ml का आता था, ये अब 140 ml का आएगा। प्लेन लस्सी अब बारह रुपए की जगह दस रुपए में ही लोगों को उपलब्ध होगा। इसके दाम में दो रुपए की कमी की गई है। इधर 80 ग्राम मीठा दही बारह रुपए की जगह अब लोगों को दस रुपए में ही मिलेगा। बिहार शिक्षक सक्षमता परीक्षा के लिए आवेदन शुरू, नियोजित शिक्षक जल्द बनेंगे राज्यकर्मी। बिहार शिक्षक सक्षमता परीक्षा के लिए आवेदन शुरू हो चुका है। नियोजित शिक्षकों को राज्यकर्मी का दर्जा दिलाने के लिए ये परीक्षा ली जा रही है। अभ्यर्थी इसके लिए फॉर्म भर सकते हैं। अलग-अलग चार कैटेगरी में कुल उनहत्तर विषयों की परीक्षा होगी। इसमें कक्षा आठ से कुल आठ विषयों की परीक्षा ली जाएगी। वहीं 26 फरवरी से 13 मार्च तक online मोड में परीक्षा का आयोजन होगा। दरअसल परीक्षा का फॉर्म भरते समय अभ्यर्थियों को तीन जिलों का विकल्प देना काफी जरूरी है। वहीं शिक्षक अभ्यर्थियों का तीन बार थंब इंप्रेशन और आंख की पुतली का भी सत्यापन किया जाएगा।
महंगाई ने लोगों को दिया झटका, LPG cylinder की कीमत में इजाफा। भारत में कमर्शियल गैस सिलेंडर की कीमतों में इजाफा हुआ है। इंडियन ऑयल, भारत पेट्रोलियम और हिंदुस्तान पेट्रोलियम की ओर से दाम में बढ़ोतरी हुई है। इसके साथ ही दिल्ली में कमर्शियल गैस सिलेंडर की कीमत सत्रह सौ पचपन रुपए से बढ़कर सत्रह सौ उनहत्तर रुपए पचास पैसे हो चुकी है। इधर 19 किलो वाले सिलेंडर की कीमत सत्रह सौ आठ रुपए से सत्रह सौ बाईस रुपए हो चुकी है। दिल्ली के अलावा पटना, लखनऊ, जयपुर, इंदौर, अहमदाबाद, मेरठ, मुंबई और आगरा सहित पूरे देश भर में कीमत में इजाफा हुआ है। आपको बता दें कि कॉमर्शियल गैस सिलेंडर की दाम में बढ़ोतरी की गई है, जबकि घरेलू गैस सिलेंडर की कीमत में किसी भी प्रकार का कोई बदलाव नहीं किया गया है। पटना व दरभंगा से अयोध्या जाना हुआ आसान, आज से फ्लाइट सेवा शुरू। पटना व दरभंगा से अयोध्या जाना अब काफी आसान हो चुका है। आज से फ्लाइट सेवा शुरू कर दी गई है। ये उड़ान की सेवा सप्ताह में चार दिन यानी कि मंगलवार, गुरुवार, शनिवार और रविवार को उपलब्ध होगी। अयोध्या जाने वाली स्पाइस जेट विमान नब्बे सीटर है और इसका किराया दो हजार नौ सौ निन्यानवे रुपए से शुरू है। इसके अलावा पटना से पांच जोड़ी अन्य विमान सेवा की शुरुआत भी की गई है। पटना से दिल्ली, कोलकाता, बेंगलुरु और भुवनेश्वर के लिए एक जोड़ी विमान उपलब्ध रहेगी। इसके पहले पंद्रह दिसंबर को धुंध के कारण विमान को बंद करने का फैसला लिया गया था। तीस मार्च तक के लिए विमानों का नया शेड्यूल प्रभावी होगा। शिक्षक भर्ती फेज दो का Supplementary result नहीं होगा जारी, के के पाठक ने अभ्यर्थियों को कार्रवाई की दी चेतावनी। के के पाठक ने Supplementary result का दबाव बनाने वाले अभ्यर्थियों को चेतावनी दी है। उन्होंने कहा है कि बीपीएससी और शिक्षा विभाग पर दबाव बनाने पर कार्रवाई की जाएगी। ऐसे अभ्यर्थियों को आने वाले समय में होने वाले एग्जाम से वंचित किया जा सकता है। बिहार लोक सेवा आयोग की ओर से होने वाली शिक्षक भर्ती की फेज दो की परीक्षा का Supplementary result जारी नहीं किया जाएगा। मालूम हो कि कई शिक्षक अभ्यर्थी दूसरे चरण की Supplementary result को जारी करने की मांग कर रहे थे। इसको लेकर अभ्यर्थियों ने बुधवार को मिलर स्कूल मैदान से लेकर भाजपा कार्यालय तक प्रदर्शन किया था। इन्होंने बजट सत्र के दौरान आंदोलन करने की भी बात कही है। वहीं अब इसको लेकर के के पाठक ने चेतावनी जारी की है। बिहार में फिर होगी शिक्षकों की बहाली, तैयारी में जुटे के के पाठक। बिहार में तीसरे चरण की शिक्षकों की बहाली ली जाएगी। इसके लिए शिक्षा विभाग तैयारियों में जुट चुका है। विभागों की ओर से जिलों से रिक्तियां मांगी गई है। तीसरे चरण में अड़सठ हजार से अधिक रिक्तियां भरी जाएगी। जानकारी के अनुसार विज्ञापन का प्रारूप भी तैयार हो चुका है। वहीं फरवरी के आखिरी सप्ताह तक इसके लिए विज्ञापन जारी करने की संभावना जताई जा रही है। कहा जा रहा है कि ये पूरी प्रक्रिया एक महीने के अंदर ही पूरी हो जाएगी।
एक महीने के अंदर ही परीक्षा की प्रक्रिया पूरी की जा सकती है। आपको बता दें कि दूसरे चरण की नियुक्ति के बाद चालीस हजार से ज्यादा पद खाली है। नए चरण की भर्ती के लिए विज्ञापन निकालने की तैयारी जारी है। Bihar की सियासत में होगा बदलाव, मुकेश सहनी बोले NDA में सब कुछ ठीक नहीं। विकासशील इंसान पार्टी के संस्थापक और Bihar सरकार के पूर्व मंत्री मुकेश सहनी ने दावा किया है। उन्होंने कहा है कि NDA में सब कुछ ठीक नहीं है। मुकेश सहनी ने कहा कि Bihar की सियासत में अभी बहुत कुछ होना बाकी है। अभी जो बदलाव हुआ है वो पूरा नहीं है। यहाँ के लोगों को जल्द ही नया बदलाव देखने को मिलेगा। मुकेश सहनी ने आगे कहा कि सम्राट चौधरी ने अभी तक अपना मुरैठा नहीं खोला है और जब तक वो अपना मुरैठा नहीं खोलते हैं तब तक सब कुछ ठीक है, ऐसा नहीं समझा जा सकता है। भाजपा को ताकत चाहिए और Bihar के मुख्यमंत्री Nitish kumar ने अब तक बीजेपी को ताकत नहीं दिया है। मुकेश सहनी ने कहा कि यही कारण है कि अब तक Bihar के मंत्रियों के बीच का बंटवारा विभाग का नहीं हुआ है। Bihar में 300 से अधिक हेडमास्टरों के वेतन पर लगी रोक, शिक्षा विभाग ने दी चेतावनी। Bihar में 27 स्कूलों की ओर से अब तक यू डायस पोर्टल पर सूचना अपलोड नहीं की गई है। फिलहाल इन स्कूलों के हेडमास्टर के वेतन पर रोक लगाई गई है। इसके साथ ही इनका एक दिन का वेतन काटा गया है। इसके अलावा जिला कार्यक्रम पदाधिकारी की ओर से 31 जनवरी तक यू डायस कार्य को पूरा करने के लिए कहा गया था। विभाग की ओर से कहा गया है कि ऐसा नहीं करने पर इसे काम को लेकर लापरवाही माना जाएगा और इसके बाद विभाग की ओर से इसके खिलाफ उचित कार्रवाई की जा सकती है। सीएम Nitish kumar ने बीएन मंडल को उनकी जयंती के अवसर पर दी श्रद्धांजलि। लोकप्रिय समाजवादी नेता भूपेंद्र नारायण मंडल की आज 121वीं जयंती है। बीएन मंडल की जयंती के मौके पर आज राजकीय समारोह का आयोजन हुआ। इस दौरान मुख्यमंत्री Nitish kumar ने भी उनकी तस्वीर पर पुष्प अर्पित कर उन्हें श्रद्धांजलि दी है। आपको बता दें कि इस राजकीय समारोह के दौरान सीएम नीतीश के साथ और भी कई गणमान्य लोग मौजूद थे। इसमें Bihar के राज्यपाल राजेंद्र विश्वनाथ आर्लेकर, उप मुख्यमंत्री सम्राट चौधरी और विजय कुमार सिन्हा के साथ अन्य मंत्री शामिल रहे। कांग्रेस को अति पिछड़ा समाज से मांगनी चाहिए माफी, सुशील मोदी बोले। कांग्रेस ने मंडल आयोग की रिपोर्ट को 10 साल तक दबाया। Bihar में जातीय गणना को लेकर सियासत तेज हो चुकी है। भारत जोड़ो न्याय यात्रा के दौरान राहुल गांधी ने इसे लेकर बयान दिया है।
उन्होंने कहा है कि जातीय गणना कांग्रेस के दबाव में की गई है। इसके बाद राज्यसभा से सांसद और पूर्व डिप्टी सीएम सुशील मोदी ने राहुल गांधी पर पलटवार किया है। सुशील मोदी ने कहा है कि कांग्रेस का इतिहास पिछड़ा विरोधी है। कांग्रेस ने मंडल आयोग की रिपोर्ट को 10 साल तक दबाया था। पिछड़ा समाज के सीताराम केसरी को अध्यक्ष पद से हटाकर उनका अपमान किया था। इसके लिए कांग्रेस को पिछड़ा और अति पिछड़ा समाज से माफी मांगनी चाहिए। भाजपा सांसद ने यह भी कहा है कि राहुल गांधी को कोई गंभीरता से नहीं लेता है। वहीं कांग्रेस शासित राज्य में जातीय गणना नहीं होने पर सुशील मोदी ने राहुल गांधी से तीखे सवाल किए हैं। इंग्लैंड टीम के कप्तान बेन स्टोक्स ने धोनी को दिया पहले टेस्ट मैच जीतने का क्रेडिट। भारत के खिलाफ पहले टेस्ट मैच में इंग्लैंड टीम को जीत मिली थी। इस जीत के बाद इंग्लैंड टीम के टेस्ट कप्तान बेन स्टोक्स ने इसका क्रेडिट एम एस धोनी को दिया है। उन्होंने कहा है कि वो एम एस धोनी और सीएसके के कोच फ्लेमिंग की तरह ही बनना चाहते हैं। वो अपने आईपीएल में पिछली टीम सीएसके के कप्तान धोनी और कोच स्टीफन फ्लेमिंग से काफी इम्प्रेस हुए थे और इसलिए वे धोनी और सीएसके के कोच ब्रैंडन मैकुलम की राह पर चलना चाहते हैं। इसके साथ ही उन्होंने सीएसके जैसी मजबूत टीम का हिस्सा बनने पर खुशी भी जताई है। आपको बता दें कि भारत और इंग्लैंड के बीच इस वक्त पांच मैचों की टेस्ट सीरीज चल रही है। इसका दूसरा मुकाबला कल यानी कि दो फरवरी को होने जा रहा है। बीते दिन हमारी ओर से पूछे गए सवाल का आप लोगों में से बहुत लोगों ने अपना जवाब हमें हमारे कमेंट सेक्शन बॉक्स में लिखकर दिया है। जिन्होंने हमारी ओर से पूछे गए सवाल का जवाब दिया है उनके नाम है रंजीत मिश्रा, रंजीत कुमार झा, छोटू राजा, रवि कुमार राम, राजकिशोर महतो, राजा रितेश, नुन्नू गोलू कुमार, धर्मेंद्र कुमार, मोहम्मद कुमार हुसैन, कन्हैया कुमार, रविशंकर, बाबूलाल मरांडी, राजकुमार, नीलम कुमारी, सिकेंद्र कुमार, सादुल्लाह पालवी, नौशाद रजा। इसके साथ ही बढ़ते हैं आज के सवाल की ओर। आज का सवाल है आपके अनुसार के के पाठक की ओर से शिक्षक अभ्यर्थियों को कार्रवाई की चेतावनी देना सही है या फिर गलत है? आप अपना जवाब हमें हमारे कमेंट सेक्शन में लिखकर जरूर बताएं। आज के लिए इतना ही। बिहार की तमाम खबरों के साथ बने रहने के लिए देखते रहे Bihari news और साथ ही अगर आप यूट्यूब से देख रहे हैं तो चैनल को सब्सक्राइब करना और अगर आप फेसबुक से देख रहे हो तो पेज को लाइक करना नहीं भूले। धन्यवाद।